नमस्कार, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। सुभाष मुंडा की हत्या के बाद आज रांची बंद। रिंग रोड दलादली चौक और रांची गुमला रोड में उतरे आदिवासी संगठन के लोग। अल्बर्ट एक्का चौक पर बैठे बंद समर्थक। माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या के बाद आज आदिवासी संगठनों ने रांची बंद का आह्वान दिया है। रांची के आसपास और रिंग रोड के इलाकों में बंद का असर नजर आ रहा है। आदिवासी संगठन रांची बंद कराने सड़क पर निकले हैं। सुभाष मुंडा के शव को पोस्टमार्टम के बाद दलादली चौक के पास रखा गया है। दोपहर 12 बजे उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। शव के पास बड़ी संख्या में समर्थक जुटे हैं। सड़क को जाम कर दिया गया है। कुछ बंद समर्थक अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचे और वहां बैठ गए। रांची गुमला सड़क को पिस्का नगड़ी रेलवे क्रॉसिंग के पास जाम किया गया है। दूसरी तरफ इस हत्याकांड में प्रशासन की ओर से भी सख्त कदम उठाया जा रहा है। बताया जा रहा है कि बीती रात हुई घटना के आधे घंटे बाद भी नगड़ी थानेदार को घटना की जानकारी नहीं थी। एसएसपी किशोर कौशल के अनुसार वारदात को लेकर नगड़ी थानेदार के द्वारा घोर लापरवाही बरती गई है। थानेदार को सस्पेंड कर दिया गया है। फिलहाल 2018 बैच के रोहित कुमार को नगड़ी थाना का थानेदार बनाया गया है। सड़क पर उतरे आदिवासी संगठनों ने पुलिस प्रशासन को 12 घंटे की मोहलत दी है। 12 घंटे के अंदर हत्यारों को गिरफ्तार करने की मांग रखी गई है। रांची के कई हिस्सों में बंद समर्थक हैं। पिस्का नगड़ी इलाके में आदिवासी संगठन के लोग सड़क पर उतरे हैं। कल से झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र। सीएम आवास में शाम पाँच बजे होगी विधायकों की बैठक, तैयारियां पूरी। शुक्रवार से मानसून सत्र की शुरुआत हो रही है। सत्ता पक्ष की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। आज शाम पाँच बजे सीएम हेमंत सोरेन के आवास पर सत्तारूढ़ विधायक दलों की बैठक होगी। सूत्रों के मुताबिक आज की बैठक में विपक्ष के सवालों के जवाब देने की रणनीति तय की जाएगी। इसके साथ ही मानसून सत्र के एजेंडों को लेकर विस्तार चर्चा की जाएगी। वहीं सदन में सरकार के कामों को बताने को लेकर भी तैयारियां होंगी। सदन से सरकार हाल के दिनों में जनहित में लिए गए फैसलों पर भी चर्चा करेगी। आज केवल सत्ता पक्ष के विधायक ही नहीं बल्कि सरकार में शामिल कांग्रेस के विधायकों की भी बैठक होगी। बताया जा रहा है कि यह बैठक सीएम हाउस में होने वाली बैठक से पहले होगी। यहां कांग्रेस अपनी रणनीति बनाएगी। बताया जा रहा है कि कांग्रेसी विधायक मंत्रियों की बैठक कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम के आवास पर होगी। इस दौरान मानसून सत्र के दौरान कांग्रेस की क्या रणनीति होगी, इस पर चर्चा की जाएगी। साथ ही सरकार के कामकाज और उसमें पार्टी कोर्ट के मंत्रियों की भूमिका पर भी चर्चा की जाएगी। झारखंड में 30 जुलाई तक के लिए येलो अलर्ट। झारखंड के कई इलाकों में रुक रुक कर बारिश, खेत अब भी प्यासे, 48 प्रतिशत कम हुई बारिश। मौसम ने एक बार फिर करवट ली है। राज्य के कई हिस्सों में हल्की हल्की बारिश हो रही है। राजधानी रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में इस वक्त हल्की हल्की बारिश हो रही है। मौसम विभाग के अनुसार अभी मौसम का मिजाज ऐसा ही रहने की संभावना है। इस बार बदले मौसम की वजह से बंगाल की खाड़ी में बना निम्न दबाव वाला क्षेत्र है। साइक्लोनिक सर्कुलेशन का रास्ता उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की तरफ है, जिसका हल्का असर झारखंड पर भी दिख रहा है। यही वजह है कि आसमान में काले बादल नजर आ रहे हैं और हल्की बारिश हो रही है। झारखंड में 1 जून से 26 जुलाई तक दो सौ अड़तीस दशमलव मिलीमीटर बारिश अब तक हुई है। इस समय तक राज्य में चार सौ पचपन दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। झारखंड में मानसून के आने से अब तक लगभग 48 प्रतिशत कम बारिश हुई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। भारतीय वायुसेना में अग्निवीर वायु बनने का मौका, भर्ती के लिए आवेदन शुरू, जानें डिटेल्स। इसकी भर्ती के लिए ऑनलाइन परीक्षा 13 अक्टूबर से शुरू होगी। भर्ती से संबंधित अधिसूचना आधिकारिक website Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर जारी कर दी गई है। 27 जून 2003 से 27 दिसंबर 2006 तक जन्मे उम्मीदवार भारतीय वायुसेना के अग्निवीर वायु भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी के अनुरूप अग्निवीर वायु में भर्ती के लिए अभ्यर्थियों के आयु की गणना होगी। शैक्षणिक योग्यता के अंतर्गत बारहवीं कक्षा या इसके समकक्ष परीक्षा विज्ञान संकाय में गणित, भौतिक और अंग्रेजी विषय के साथ एवं कला तथा वाणिज्य संकाय में किसी भी विषय के साथ पचास फीसदी अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। माकपा नेता सुभाष मुंडा हत्याकांड से गरमाई सियासत, बीजेपी ने सरकार को घेरा। झारखंड की राजधानी रांची में माकपा नेता सुभाष मुंडा की अज्ञात अपराधियों द्वारा सरेआम गोली मारकर हत्या किए जाने के बाद आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी शुरू हो गया है। मुख्य विपक्षी पार्टी बीजेपी ने कानून व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए सरकार को कटघरे में खड़ा किया है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर तंज करते हुए पुलिस पदाधिकारियों के साथ उनकी मीटिंग पर निशाना साधा है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि मुख्यमंत्री एक ओर विधि व्यवस्था बहाल करने के लिए पुलिस अधिकारियों को चेतावनी देते हैं, वहीं दूसरी ओर राजधानी रांची में माकपा के टिकट पर चुनाव लड़ चुके सुभाष मुंडा की सरेआम गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि जिस प्रकार सरेआम सुभाष मुंडा की हत्या की गई वह राजधानी रांची और पूरे झारखंड के विधि व्यवस्था की असलियत है। उन्होंने कहा कि जब घुसखोर पुलिस पदाधिकारियों को हटाकर तेज तर्रार अधिकारियों की नियुक्ति नहीं की जाएगी तब तक विधि व्यवस्था नहीं सुधर पाएगी। प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी 10-11 को काला बिल्ला लगाकर करेंगे काम। झारखंड राज्य प्रशासनिक सेवा संघ ने राज्य सरकार को अल्टीमेटम दिया है कि उनकी पंद्रह सूत्री मांगों पर विचार नहीं किया गया तो 10-11 अगस्त को राज्य भर में काला बिल्ला लगाकर काम करेंगे। इसके बाद भी सरकार की ओर से पहल नहीं की गई तो कलम बंद हड़ताल करेंगे। झारखंड राज्य प्रशासनिक सेवा संघ के अध्यक्ष रंजीता हेम्ब्रोम ने बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि संघ का प्रतिनिधिमंडल बुधवार को ही मुख्य सचिव सुखदेव सिंह से भी मिला। प्रतिनिधिमंडल ने उनसे कहा कि उन्हें पूर्व में ही पंद्रह सूत्री मांगों का ज्ञापन दिया गया था। इसे पूरा कराने के लिए एक माह का भी समय दिया गया था, लेकिन कुछ नहीं हुआ। मुख्य सचिव ने आवश्यक कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
झारखंड में एक सौ इकहत्तर पदों पर वैकेंसी, नोटिस जारी। झारखंड में एक सौ इकहत्तर पदों पर वैकेंसी निकली है। इसको लेकर Jharkhand rural health mission society के द्वारा नोटिस जारी किया गया है। इच्छुक उम्मीदवार प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से पढ़ें और आवेदन की प्रक्रिया को समय से पहले पूरा करें। Jharkhand rural health mission society specialist medical officer एक सौ इकहत्तर पदों पर भर्ती को लेकर आवेदन मांगे हैं। योग्यता, इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार एमबीबीएस, पीजी डिप्लोमा, डिग्री आदि निर्धारित है। चयन प्रक्रिया, इन पदों पर उम्मीदवारों का चयन मेरिट के द्वारा होगा। इसके बारे में पूरी जानकारी के लिए नोटिस को पढ़ें। आवेदन की तिथि, इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इन पदों पर 14 अगस्त 2023 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद आवेदन की तिथि समाप्त हो जाएगी। आवेदन प्रक्रिया, आप website Jharkhand rural health mission society पर जाकर नोटिस को पढ़ें और आवेदन करें। आधिकारिक website J R H M S dot Jharkhand dot G O V dot in है। माकपा नेता सुभाष मुंडा की हत्या के बाद रांची में बवाल, भीड़ ने दो दर्जन गाड़ियां फूंकी, सिटी एसपी पर हमला। रांची के नगड़ी थाना क्षेत्र के दलादली चौक के समीप बुधवार की रात माकपा कार्यालय में घुसकर राज्य कमेटी के सदस्य सुभाष मुंडा की गोली मारकर हत्या के विरोध में ग्रामीण उग्र हो गए। रात सवा आठ बजे ग्रामीण सड़क पर उतर आए। इसके बाद आक्रोशित भीड़ ने दलादली चौक को जाम कर दिया। इसके बाद उग्र भीड़ उत्पात मचाने लगी। लाठी डंडे से लैस भीड़ ने रिंग रोड से गुजर रहे दो दर्जन से ज्यादा ट्रक, दो व तीन पहिया वाहनों के शीशे को न सिर्फ क्षतिग्रस्त किया बल्कि उनके चालकों के साथ भी जमकर मारपीट की। भीड़ में शामिल ग्रामीण इतना आक्रोशित थे कि दलादली चौक के समीप शराब दुकान में घुसकर उसे आग के हवाले कर दिया। वहीं दलादली चौक के आसपास दर्जनों झुग्गी झोपड़ी को भी नहीं बख्शा, उसमें भी आग लगा दी। भीड़ में महिला, पुरुष और बच्चे भी शामिल थे। देर रात तक उग्र भीड़ सड़क पर जमी रही। कोयलांचल विश्वविद्यालय के कुलपति के खिलाफ आजसू का एक दिवसीय धरना, जाने क्या है मामला। अखिल झारखंड छात्र संघ की विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय के कुलपति के भ्रष्टाचार में लिप्त आचरण की जांच करने, विश्वविद्यालय में क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषाओं की पढ़ाई स्नातकोत्तर स्तर पर प्रारंभ करने, विश्वविद्यालय में जूलॉजी एवं बॉटनी की पढ़ाई स्नातकोत्तर स्तर पर प्रारंभ करने, विश्वविद्यालय के सभी अंगीभूत महाविद्यालयों में पुनः स्नातकोत्तर की पढ़ाई प्रारंभ करने की मांगों को लेकर राजभवन के समीप एक दिवसीय धरना दिया है। इस धरना में विनोद बिहारी महतो विश्वविद्यालय इकाई के सैकड़ों छात्र छात्राओं ने धरना में अपनी भागीदारी सुनिश्चित की है। आजसू के प्रदेश अध्यक्ष गौतम सिंह ने कहा कि कुलपति विश्वविद्यालय को व्यावसायिक रूप से स्थापित कर छात्र छात्राओं ने दोहन का अड्डा बना रहे हैं। आए दिन छात्र छात्राओं की शिकायतों से आजसू रूबरू हो रही है। शिक्षकों से भी ट्रांसफर का भय दिखाकर उनसे अवैध वसूली की जा रही है। राज्य के क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषाओं की पढ़ाई प्रारंभ करने के उलट उड़ीसा की उड़िया भाषा की पढ़ाई को प्रमुखता दे रहे हैं। आजसू किसी भी हाल में कुलपति की मनमानी को बर्दाश्त नहीं करेगा और छात्र हित में आवाज उठाते रहेगा।
दस्तावेज में आरोपी के नाम के साथ छेड़छाड़ मामले में सरयू राय को मिला इकतालीस का नोटिस। प्रोत्साहन राशि मानहानि मामले में जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरयू राय की मुसीबत बढ़ती जा रही है। कॉलम सात में अपराधी के नाम के साथ छेड़छाड़ करने के मामले में सरयू राय को इकतालीस का नोटिस मिला है। नोटिस मिलने के बाद उसमें दी गई तारीख और समय पर थाने में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के समक्ष विधायक सरयू राय को अनिवार्य रूप से उपस्थित होने का आदेश दिया गया है। धारा इकतालीस के मुताबिक यदि इस धारा के तहत दिए गए नोटिस का पालन नहीं किया जाता है और वे अदालत में उपस्थित होकर जवाब नहीं देते हैं तो पुलिस द्वारा कानूनी कार्रवाई की जा सकती है और आरोपी को गिरफ्तार किया जा सकता है। झारखंड में सूखे का संकट बढ़ा, मात्र तेरह रोपनी। पिछले बार सूखा झेल चुके झारखंड के किसानों को इस साल भी मानसून की बारिश चकमा दे रही है। आधा सावन बीत चुका है, पर राज्य में अभी तक मात्र सैंतालीस फीसदी बारिश हुई है। इसके चलते राज्य में धान की रोपनी मात्र तेरह फीसदी ही हो पाई है। कृषि उपनिदेशक मुकेश कुमार सिन्हा के अनुसार 22-23 जून तक पूरे राज्य में मानसून कवर कर चुका है, पर राज्य में बारिश की स्थिति अच्छी नहीं है। जुलाई खत्म होने को है, लेकिन राज्य में रोपनी का महज तेरह फीसदी काम ही हो पाया है। सामान्य स्थिति में अब तक राज्य में 434 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी, लेकिन अब तक 236 मिलीमीटर ही बारिश हुई है। राज्य में 18 लाख हेक्टेयर खेतों में धान लगाने का लक्ष्य है, जिसके विरुद्ध महज दो लाख तीस हजार हेक्टेयर में ही रोपनी हुई है। झारखंड के बरही में एटीएम उखाड़ ले गए अपराधी। झारखंड में हजारीबाग जिले के बरही थाना क्षेत्र के बरसोत में अपराधी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का एक एटीएम उखाड़ ले गए। वे एटीएम के पास खड़ी एक पिकअप सवारी गाड़ी भी ले गए। घटना बुधवार रात की है। पुलिस प्रशासन के अफसर गुरुवार सुबह इसकी जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंचे। एटीएम में कितना कैश था, फिलहाल इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है। यह एटीएम जीटी रोड किनारे बरसोत चौक के पास स्थित था। इसे मनोज कुमार उर्फ मणिलाल के मकान में लगाया गया था। चोरी की गई गाड़ी भी उन्हीं की है। वह गुरुवार की सुबह सोकर उठे तो देखा कि उनकी गाड़ी घर के बाहर नहीं है और एटीएम का शटर टूटा हुआ है। उन्होंने इसकी सूचना स्थानीय मुखिया मोतीलाल चौधरी और बरही थाना को दी। सूचना मिलते ही थाना प्रभारी इंस्पेक्टर रोहित कुमार सिंह दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुंचे। एसडीओ पूनम कुजूर व एसडीपीओ नाजिर अख्तर भी मामले की छानबीन करने पहुंचे। अपराधियों ने एटीएम रूम के अंदर लगे सीसीटीवी कैमरों पर केमिकल कलर स्प्रे मारकर बंद कर दिया था। अब राजभवन में हिंदी में ही पास विधेयक भेजें, सर्वदलीय बैठक में स्पीकर का निर्देश। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र को लेकर विधानसभा ने अपनी पूरी तैयारी कर ली है। बुधवार को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने विभागीय अफसरों के साथ उच्च स्तरीय बैठक व सर्वदलीय मीटिंग की। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि विधेयकों में भाषाई त्रुटि होने के कारण उसके राजभवन से वापस होने के कई मामले सामने आए हैं। इसलिए अब विधानसभा ने यह निर्णय लिया है कि जिस भाषा में विधेयक विधानसभा में पास होगा उसी भाषा में वो विधेयक राजभवन भेजा जाएगा। विधानसभा में विधेयक हिंदी में पास होता है। अगर किसी विधेयक के अनुवाद करने की आवश्यकता पड़े तो राजभवन इसके लिए सक्षम भी है।
गिरिडीह में महिला से बर्बरता, पहले पीटा और फिर कपड़े फाड़कर रात भर पेड़ से बांध कर रखा। गिरिडीह जिले के सरिया थाना क्षेत्र में एक महिला के साथ मारपीट कर उसके कपड़े फाड़ पेड़ से बांधने का मामला प्रकाश में आया है। घटना की सूचना मिलने के बाद सरिया पुलिस मौके पर पहुंची और महिला को मुक्त कराकर उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया है। इस मामले में पीड़ित महिला ने कुछ लोगों के नाम भी पुलिस को बताए हैं। यह घटना बुधवार रात लगभग 11 बजे की है। पीड़ित महिला के अनुसार रात में किसी व्यक्ति ने फोन कर उसे घर से बाहर बुलाया था। बाहर आने पर दो युवक घर के बाहर खड़े मिले, जिन्होंने उसे अपनी बाइक पर बैठाया और घर से लगभग एक किलोमीटर दूर ले गए, जहां उसकी पिटाई कर शरीर में पहने वस्त्र को फाड़ दिया और उसे यूकेलिप्टस के पेड़ में बांध दिया गया। उक्त महिला रात भर पेड़ में बंधी रही। इसकी सूचना मिलने पर सरिया पुलिस ने उसे पेड़ से खोलकर अपने कब्जे में लिया। उस वक्त महिला काफी डरी सहमी हुई थी। फिलहाल स्थानीय देवकी अस्पताल में उक्त महिला का इलाज किया जा रहा है और पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। झारखंड निकाय चुनाव इस साल भी संभव नहीं, ट्रिपल टेस्ट के लिए आयोग गठन का इंतजार, यहां फंसा है पेच। झारखंड में नगर निकाय चुनाव लंबा खींचता जा रहा है। 2020 और 2022 में होने वाला चुनाव 2023 में भी संभव नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि निकाय चुनाव के पहले ओबीसी आरक्षण का निर्धारण अब कानूनी और संवैधानिक बाध्यता है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद से राज्य सरकार को ट्रिपल टेस्ट कराना होगा। इसके बाद ही ओबीसी का आरक्षण निर्धारण संभव है। ट्रिपल टेस्ट कराने की जिम्मेदारी एक स्वतंत्र आयोग को दी जाएगी। हालांकि राज्य सरकार ने झारखंड राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग को ही यह जिम्मेदारी सौंपने का फैसला किया है, लेकिन पिछड़ा वर्ग आयोग ही अभी गठित नहीं हुआ है। इसके अध्यक्ष जस्टिस लोकनाथ महतो के निधन के बाद से आयोग में अध्यक्ष का पद खाली है।